चलो एक क्वेश्चन आपके सामने, तो हम क्या कहता है, मैं तीन कॉलम ड्रॉ कर लेता हूं, हालांकि ये आपके पास होता ना तो ज्यादा बेटर होता कि आप देख देख के जवाब देते हैं। मुझे ये नहीं चाहिए कि आप बिना देखे बना दो, देख देख के बता दो, वही बहुत रहेगा। अभी एक आर ओ आर के लिए बताना है, क्या बोलता है, एन ओ आर के लिए, और एक एन आर के लिए। ऊपर सबसे पहले पता है टोटल को क्या बोलते हैं हम अकाउंट्स में, टोटल को यहाँ पे टोटल को बोलते हैं कंप्यूटेशन, थोड़ा सा नाम चेंज हो जाएगा, computation, computation total income, total income किसका भाई, ऑफ, पता करो कौन है ये, आर। किस साल का निकालना है, बाईस तेईस, तो नीचे लिखोगे ऐसे ए वाई, ए वाई का मतलब है यहाँ पे, वीडियो देखिए नहीं देखी पहले वाली, ए वाई का मतलब क्या है, असेसमेंट ईयर, और कब का निकालना है सर, बाईस तेईस, तो आप लिखोगे तेईस चौबीस, और यहां पर्टिकुलर लिख दिया। मैं वो वाला जो चार्ट है आपके सामने रख दूं ताकि आप देख देख के बता दो, है ना, नहीं तो फिर देखिए मैं इसको साइज रिड्यूस कर रहा हूं, लेकिन कोशिश करना आपको अगर दिख रहा हो तो थोड़े बहुत जवाब देना, देख देख के देना, बिना देखे ना दें अभी।
चलिए देखें क्वेश्चन, इंडिया इंडिया इंडिया। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्या कहता है, ध्यान दो। पहला कहता है रेंट, भैया रेंट मिल गया, property in Delhi receive in USA, मतलब जमीन भारत में खरीद रखी है, किराया यहीं पे मिला और पैसे जो जा रहे हैं वो कहाँ जा रहे हैं, यूएसए में। तो point number A, rent received in Delhi, receive property कहाँ पे है, रेंट रिसीव की जगह पे फ्रॉम लिख देते हैं, फ्रॉम इंडिया। हालाँकि मेरे पास शॉर्ट फॉर्म है तो मैं थोड़ा शॉर्ट लिख रहा हूँ, आप पूरे पूरे लाइन लिखिएगा एग्जाम में, पूरे पूरे लाइन लिखिएगा, बस मैं एक समरी बना के लिख रहा हूँ। अब बताओ, आपके सामने टेबल अगर दिख भी रहा हो तो कौन टैक्स देगा इस पे, क्योंकि क्वेश्चन क्या कहता है आपको, कंप्यूट द असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए, आप अगर ऑर्डिनरी हो नॉन ऑर्डिनरी तीनों के लिए बताने, तो मैंने तीनों कॉलम तो ड्रॉ कर लिया। अब बताओ इस पे कौन टैक्स देगा, आर ओ आर देगा क्या? हमेशा देगा, ये तो बच ही नहीं सकता, इस पे किसी बच्चे को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब क्या एन ओ आर देगा? पैसे इंग्लैंड में कहाँ जा रहे हैं, पैसे यूएसए में जा रहे हैं, क्या एन ओ आर देगा? क्यों? क्योंकि पैसे इंडिया में अर्न हो रहा है। इंडिया में अगर पैसे अर्न करोगे तो भाई कोई नहीं बचेगा, सबको देना है टैक्स, सबको देना है टैक्स। अगला, income from business in USA control from Delhi. Business मेरा कहां पे है, लेकिन कंट्रोल कहां से हो रहा है, दिल्ली से हो रहा है। अब कौन कौन देगा, दिमाग लगाओ, आपके सामने चार्ट है, मैं लिख लेता हूं। फ्रॉम यूएसए कंट्रोल दिल्ली से, मैं पूरा नहीं लिख रहा, आप पूरा लिख लीजिएगा। बताओ, सामने गिवन है, आप ढूंढ के बताओ, देख के बताओ कौन कौन देगा। तो बता दिया बच्चों ने, निधि ने बता दिया, हितेश ने बता दिया, दो देंगे, आर ओ आर और यानी 120, 120। इनकम फ्रॉम बेंगलोर और कंट्रोल यूएसए, अब बताओ इस पे बेंगलोर कहाँ है भाई? भारत में ही है बेंगलोर। तो भाई भारत की जमीन पे पैसे कमा रहे हो तो तीनों देंगे, तीनों, एक अस्सी, एक अस्सी, एक अस्सी। देख लो कितना आसान है। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर income tax प्रैक्टिकल है या थ्योरेटिकल है, तो अगर थ्योरी आता है तो प्रैक्टिकल कर पाओगे, अगर थ्योरी नहीं पता तो फिर नहीं कर पाओगे। सी तीनों, ओके। डी पे आ जाते हैं। Rent from property in USA receive there but subsequently remitted to India.
Rent from USA, मतलब प्रॉपर्टी भी वही है, रिसीव भी, बाद में रेमिटेड हुआ। तो रेमिटेड के केस में देखो मैंने बताया था कौन देगा, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा, सिर्फ एक फॉरेन इनकम हो गया ना, क्योंकि रिसीव भी वही, सब कुछ वही हो गया, तो एक तरीके से कौन सा इनकम हो गया, फॉरेन, तो सिर्फ आर ओ आर देगा, दैट इज हमारा साठ हजार। चलो इस पे आते हैं। Interest from with Indian company receive in USA, interest जो इंडिया में कोई कंपनी है उससे ब्याज मिला, लेकिन कहाँ रिसीव कर रहा है, यूएसए में। बताओ अब इस पे बताओ, दिमाग लगाओ, बताइए, दिमाग लगाइए। इंटरेस्ट कहाँ से मिला है, पैसा कहाँ कमाया जा रहा है, भारत में ही है क्या? कहता है interest deposit with an Indian, Indian के साथ था, इंडियन कंपनी के साथ था, और रिसीव यूएसए में हुआ। पैसा कमाया कहाँ जा रहा है, इंडिया। तो इंडिया की जमीन पे आ गए ना, और इंडिया के जमीन पे अगर आ गए तो फिर तीनों देगा टैक्स, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार। प्रॉफिट इक्कीस बाईस business USA remitted to India during the year previous year not tax earlier. मतलब कहता है भैया प्रॉफिट कमाया था इक्कीस बाईस में of a business in USA, remitted to India during the previous year बाईस तेईस, मतलब इस साल आ गया, नॉट टैक्स अर्लियर, पहले ये टैक्स भी नहीं लगा था, तो अब इंडिया में आ गया तो रेमिटेंस हो गया ना, एक तरीके से क्या हो गया, रेमिटेंस। तो किस पे लगेगा, सिर्फ एक पे। यहाँ पे पास देखो नॉट टैक्स अर्लियर का मतलब यहाँ पे आप यहाँ पे क्या दोगे, नोट में दोगे कि पास अनटैक्स इनकम नहीं है, ये पास अनटैक्स इनकम क्लियर बोलेगा आपको। तो भैया ये नॉट टैक्स अर्लियर है, ये प्रॉफिट फ्रॉम, और एक को देना पड़ेगा, और हम इसको अजम्पशन ले रहे हैं कि ये पास अनटैक्स इनकम नहीं है। अब gift receive his parents relative से पैंतालीस हजार का, बताओ गिफ्ट का क्या करें, कौन देगा टैक्स, कोई भी नहीं देगा टैक्स। क्वेश्चन ने बोला था भैया टोटल इनकम बताओ, हमने तीनों का लिख लिया और एक बार में हम लिख लेंगे इसको टोटल इनकम, टोटल इनकम लिख लेंगे। चलो टोटल कर लेते हैं, अस्सी हजार, एक बीस, एक अस्सी, सिक्सटी, दो लाख पिछहत्तर हजार, ये आ गया सात लाख पंद्रह हजार।
ये आ गया चार लाख, दो लाख अस्सी हजार। अभी हमने टैक्स लाइबिलिटी निकालने को नहीं बोला जाएगा, टैक्स लाइबिलिटी हमने स्लैब रेट में देखा है, तो इसके ऊपर कैसे टैक्स निकालेंगे, ये बेचारा तो टैक्स देगा, ये दोनों एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। जिन्होंने स्लैब रेट वाला देखा होगा तो उनको पता होगा कितने इनकम पे कितना टैक्स लगता है। क्लियर है किसी को? आ, किसी को कह रहा हूं, सबको क्लियर है क्या? कोई डाउट इसमें? यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर? एक और क्वेश्चन देखें, चलो ये रहा। <clears throat> यहां सिर्फ दो के लिए बताना है, हम तीन के लिए बता देंगे, कोई बात नहीं। अब मैं यहां पे पूछ लूंगा और आपसे आ, बताना है आपको। <clears throat> कहता है इंटरेस्ट फ्रॉम इंडियन कंपनी कौन देगा? तीनों पूछा है, बोला भैया आपको सिर्फ आर ओ आर और एन ओ आर के लिए बताना है, तो यस और यस दोनों देंगे। और अगर एन ओ आर होता तो उस पर तीन टिक लगा देता हूं, ठीक है, ये तीनों है। ये रहा हमारा R O R, N O R, N R. इसको प्रैक्टिस के लिए छोड़ूंगा मैं आपको, पहले समझा दूं। कहता है pension from former employ India receive USA. भैया पेंशन इंडिया की गवर्नमेंट से मिल रही है और रहता है यूएसए में, तो कौन देगा? कौन देगा बताओ? तीनों, क्योंकि भारत से तो पैसा ही आ रहा है। Profit earn business in Paris, control in India, half of profit receive in India. ये बड़ा खतरनाक पॉइंट आ गया। दो लाख रुपए हैं, दो लाख में से तो एक लाख रिसीव हो गया और एक लाख रिसीव नहीं हुआ, तो जो पार्ट रिसीव हो गया तो रिसीव के केस में कौन देगा? कौन देगा? और ये जो रिसीव नहीं हुआ तो यहां कंट्रोल वाला लग जाएगा, कौन देगा? तो यहां पे देखा जाए अगर मैं इनकम की बात करूं तो यहां पे दो लाख, यहां पे दो लाख और यहां पे एक लाख, समझे? दो लाख, दो लाख और एक लाख। वैसे दो के लिए पूछा गया था तो वो हो जाएगा। क्लियर है? Income from agriculture Bhutan, Bhutan Bharat में है क्या? नहीं है, रेमिटेड टू इंडिया, बाद में इंडिया में आ गया, तो एग्रीकल्चर इनकम है, टैक्स ले ले, किसान है ये, या ना ले टैक्स? बताओ, इससे टैक्स लिया जाए या छोड़ दिया जाए? किसान है, लिया जाएगा, क्योंकि भाई भारत में किसान बनना है आपको, आप भूटान में, और रेमिटेड है तो सिर्फ एक देगा, कौन? आर ओ आर देगा।
Income property in England receive there, property कहाँ है? इंग्लैंड में। रिसीव कहाँ है? देयर, वहीं पे रिसीव है। टैक्स लेना चाहिए क्या उससे? अब स्टेटस चेक करो, कौन सा इनकम, फॉरेन इनकम हो गया ना ये, तो अगर आप आर ओ आर हो तो टैक्स दोगे, आर ओ आर तो सब में जाएगा। एक बार बस मान लो बिल गेट्स भारत में आर ओ आर बन जाए, फिर माइक्रोसॉफ्ट अमेरिका का नहीं बचेगा, इंडिया का ही हो जाएगा फिर तो, जितनी कमाई है सब पे टैक्स ले लेंगे उससे। Foreign income brought into India, brought मतलब हो गया लाया गया, past foreign income brought into India, past foreign income यानी ये ब्रॉट है तो रेमिटेंस, तो सिर्फ आर देगा। Gift money receive by X outside India and Y resident in India, कहता है कि गिफ्ट एक्स से मिला है आउटसाइड इंडिया 5/8/2022 को फ्रॉम वाई रेजिडेंट इंडिया, लेकिन वो इंडियन से मिला है, जो इंडियन था उससे मिला है, तो रिसीव कहाँ किया है? आउटसाइड इंडिया, तो किसी से भी मिला हो भाई तो फॉरेन इनकम ही हो गया, तो ये से कौन देगा टैक्स? सिर्फ आर देगा, ठीक है। तो कुछ एक क्वेश्चंस मैं अपडेट कर दूँगा, समझ में तो आ गया ना क्वेश्चन कैसे करना है, तो कुछ एक क्वेश्चंस मैं अपडेट करूँगा, 5 से 7 क्वेश्चन, और उसके नीचे सभी के आंसर भी लिख दूँगा, ठीक है, उसके नीचे सभी के आंसर्स भी डाल दूँगा मैं एक तरीके से इस चैप्टर का ये वाला पीडीएफ, उससे ना, अ, कल तो नहीं होगा, ये परसों ही होगा ना, ये जो इसने बनाया जहाँ से ये ना क्वेश्चंस, तो वहाँ के पूरे ना इस चैप्टर का जो है क्वेश्चन और उसके साथ उसके नीचे आंसर करके पीडीएफ बना के डाल देंगे। फिर स्टूडेंट क्या करेंगे, अपना कर लेंगे, जो भी डाउट होगा उसको फिर अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे। एक क्लास और डाउट क्लास रहेगी इसके अंदर, फिर ये चैप्टर क्या होगा हमारा खत्म हो जाएगा। एक क्लास और डाउट का क्लास रहेगी। एक बार दोबारा बता दो point number C, point number C पूछ रहे हैं, दोबारा बता दो। पॉइंट नंबर सी में क्या था कि आपको बोला जा रहा है कि भैया कंट्रोल इंडिया से है, कंट्रोल अगर इंडिया से तो दो लोग तो टैक्स देंगे ही देंगे, आरओआर और एनओआर देंगे, लेकिन 50% जो रिसीव हो गया इंडिया में तो उस पर रिसीव वाला कॉन्सेप्ट लगाओ, तो उस पर तो एनओआर भी नहीं बचेगा, तो उस पर सॉरी एनआर भी नहीं बचेगा, तो उस पर एनआर वाले भी देंगे टैक्स, ठीक है, क्लियर है सभी स्टूडेंट को क्लियर है? बता दीजिए फटाफट से। इस चैप्टर में प्रैक्टिस के एक दिन चाहिए आपको, प्रैक्टिस के बाद मैं 10 ईयर का भी डाल दूँगा, इसमें 10 ईयर के भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एक दिन सिर्फ प्रैक्टिस के लिए चाहिए। ऐसा करना ना, बुक का छोड़ दो, 10 ईयर वाले डाल देंगे सारे क्वेश्चंस एग्जाम में जो आए हैं, फिर वो प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। हाँ सर डी पॉइंट और एफ पॉइंट पिछले वाले क्वेश्चन का, डी पॉइंट और एफ पॉइंट। डी पॉइंट है rent from USA subsequently remitted India, remitted वाला पार्ट आ गया तो फॉरेन इनकम हो गया, तो फॉरेन इनकम का मतलब भैया वो सिर्फ, अ, रेमिटेंस वाला पार्ट आ गया तो एक बंदा टैक्स देगा। डी के बाद एफ, एफ के अंदर पिछहत्तर हजार रुपए था, यूएसए में बिजनेस था, क्या है बिजनेस इन यूएसए और रेमिटेड टू इंडिया, तो रेमिटेड वर्ड आ गया ना कि बाद में इंडिया में लाया गया, नो, नो, नॉट टैक्स, वहां पे टैक्स नहीं लगा था तो आर ओ आर हो तो यहाँ पे टैक्स देना पड़ेगा। डी ई एफ, एफ कौन सा है भाई? Interest deposit in Indian company, Bharat की कंपनी में आप एसबीआई में पैसे जमा कर लो और ब्याज आप यूएसए में रिसीव करोगे तो भारत से ही पैसे कमा रहे हो तो तीनों को ही देना पड़ेगा। फॉरेन इनकम समझा दें। फॉरेन इनकम देखो क्या होता है, पैसे बाहर कमाए जा रहे हैं और पैसे रिसीव भी बाहर हो रहे हैं, सब कुछ बाहर ही हो रहा है, तो उसको इनकम को क्या बोलेंगे? फॉरेन इनकम कहलाएगा। मान लो आप बाहर यूएसए में जॉब लग गई, यूएसए में पैसे कमा रहे हो और खर्च भी यूएसए में कर रहे हो, भारत लेके नहीं आ रहे, तो आपकी इनकम फॉरेन इनकम है। लेकिन आप यूएसए में काम कर रहे हो, जॉब कर रहे हो और पैसे को भारत में लेके आ जाते हो, तो आप रिसीव भारत में कर रहे हो तो उस पर टैक्स देना पड़ेगा। मैं मान लो मुझे गूगल से पैसे मिल रहे हैं, गूगल से जो पैसे मिल रहे हैं, कमा तो मैं बाहर रहा हूं, ऐड तो बाहर जा रहा है, पैसे बाहर से आ रहे हैं मेरे पास, तो उस सिचुएशन में मुझे टैक्स भारत में देना पड़ेगा। income tax की बुक की फोटो भेज दो, अभी आई नहीं है बुक, बोल रहे हैं भैया दो दिन रुक जाओ, तीन दिन रुक जाओ, मैं डेली उससे, आ, कनेक्ट हूँ, तो कह रहे हैं अभी रुक जाओ थोड़े से, बस कॉलेज खुलने का वेट कर रहे हैं जो कि चार पांच दिन में आ जाएगी, तब तक हम, मैं आपको पीडीएफ दूंगा, आपको दिक्कत नहीं होगी। जी का भी बता दो सर। जी जी गिफ्ट रिसीव है, पेरेंट्स से करा भाई, पेरेंट्स का रिलेटिव नहीं है, रिलेटिव से रिसीव करोगे तो टैक्स नहीं देना।